हरी बोलो, हरी हरी बोलो, हरी हरी बोलो जी। कैसे हैं आप सभी? मेरे लड्डू लाडो कन्हैया केशव, मेरे बिहारी लाला, मेरे गोपू लाला की असीम कृपा से आप सब बहुत अच्छे होंगे जी। जी तो सर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और मेरे लाला, मेरे लाली देखिए सभी लोग अपने शॉल में आराम से विराजे हैं। बहुत ख्याल रखिएगा लाला लाली का, क्योंकि सर्दियाँ बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा श्रृंगार मत करिएगा, श्रृंगार इस टाइम पे मत ही करिए, क्योंकि भैया को अच्छे से आपको इनर पहनाना है, लाडो को पोशाक पहनाना है, तो श्रृंगार ना करिए, बस अच्छे से उनको इस समय सर्दी से बचाना है, क्योंकि इस बार गलन की सर्दी बहुत ज़्यादा है जी। जी तो एक नए विषय, एक नए चर्चा के साथ मैं आप लोगों के साथ फिर से आ गई हूँ। मेरे लड्डू बाबू लाडो के चैनल में आप सभी का स्वागत है। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मेरे आने वाली सारी ही नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बहुत जल्दी तुरंत से पहुंच जाए ना लाडो जी। तो आज का जो मेरा विषय है, विषय बहुत अलग है, बहुत खास है, बहुत ही अहम है। तो आज मैं अपने भाव आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी चर्चा को जी। जी तो देखिए, मेरे लड्डू बाबू लाडो की असीम कृपा से जिन लोगों को भी उनकी सेवा का अवसर प्राप्त हुआ है, मैं हमेशा कहती हूँ, तो जो अवसर प्राप्त हुआ है उनके घर में, मेरे लड्डू बाबू लाडो का घर, जहाँ पे भी मेरे लड्डू बाबू लाडो विराजे हैं, अपने मन में ऐसा भाव लेके आइए कि वो आपका घर नहीं है, वो लड्डू बाबू लाडो का घर है और आप लाला लाली के घर में रहते हैं, ठीक है। सदैव उनके पास में अपने घर की चाबी ज़रूर रखिए और लाला लाली का ही घर है, लाला लाली का ही सब कुछ है, उन्हीं का दिया हुआ प्रसाद है, उन्हीं का दिया हुआ वस्त्र है जो कि हम लोग पहनते हैं, खाते हैं, उनके प्रसादी रूप में, ठीक है जी। तो जब भी कोई भी उनके घर में आप लोग कुछ भी लेकर के आइए, नया कपड़ा लेके आइए, नया आप फ़ोन लेके आइए या कुछ भी लेके आइए, तो हमेशा सबसे पहले आप लड्डू बाबू लाडो के पास लेके जाइए, उनके पास लेके जाइए, उनसे पूछिए कि उनको कैसा लगा, उनको कलर कैसा लगा, उनको पहले खेलने दीजिए, फिर आप उसके साथ उसको इस्तेमाल करिए, ठीक है।
ठीक है,
उनका घर है, उनसे उनकी ही असीम कृपा से आपके पास में वो वस्तु आई है, तो उनको शुक्रिया अदा करिए हर पल हर क्षण, और उनसे ही आज्ञा लेकर के फिर आप उस वस्तु को अपने जो यूज़ में है, प्रयोग में है, आप लीजिए। इस तरीके के भाव लेकर के आइए। देखिए, सेवा केवल करना कि हाँ भोग लगा देना, सेवा करना नहीं, आपको लड्डू बाबू लाडो के साथ में मैं हमेशा कहती हूँ एक रिश्ता ज़रूर जोड़ना होता है।
एक रिश्ता जैसे आप उनको ठाकुर जी के भाव से पूज रहे हैं, आप उनको अपने पुत्र पुत्री के रूप में पूज रहे हैं, अपने सखा के रूप में पूज रहे हैं, अपने भाई बहन के रूप में पूज रहे हैं, उसी भाव से आप उनके सामने वो जो सामान लेकर के आए हैं वो सबसे पहले उनके पास लेके जाइए। जिस तरीके से घर में छोटा बच्चा होता है, कोई भी सामान आने पे देखिए कितनी जल्दी दौड़ता है, दौड़ते भागते हुए आता है। आप अनुभव करिएगा कि इसी तरीके से लड्डू बाबू लाडो भी आपके पास में दौड़ते हुए आते हैं कि क्या लेकर के आई हैं मैया, क्या सामान घर में आया। तो सबसे पहले आप उनके पास लेके जाइए, उनको बहुत उत्सुक उत्सुकता होती है देखने की, ठीक है। इस भाव से पूजन करिए, इस भाव से आपको लाला लाली की, यदि आप उनकी कृपा से कोई भी आप गोल्ड का सामान लेकर के आ रहे हो, कुछ भी अपने लिए लेकर के आ रहे हो, कुछ भी, तो आप सबसे पहले वो लाडो को पहनाइए। सबसे पहले आप लड्डू बाबू को स्पर्श कराइए, लाडो को स्पर्श कराइए, उनको समर्पित करने के बाद ही आप उसका इस्तेमाल करिए। और देखिए ये मेरे कहने से नहीं है, ये भाव हैं, ये आपको खुद ही आ जाएंगे। जब लाला लाली जैसे ही घर पे विराजते हैं, बस अपने घर पे वो जैसे ही आते हैं, इस तरीके के भाव खुद ही आपके मन में आ जाते हैं जी। इस तरीके से पूजन अर्चन लाला लाली आप स्वयं अनुभव करेंगे कि हाँ, आपको आपके सारे प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे। कभी ऐसा ना करिए कि आप लाए कोई चीज़, बस आप इतना सीमित ना रहिए कि बस केवल आपने सेवा कर दी, आरती कर दी, पूजा कर दिया, स्नान करा दिए, ऐसा नहीं। आप उनसे रिश्ता जोड़ा है आपने, आप उनसे बातें करिए, उनके साथ में खेलिए, उनसे सब पूछिए कि उनको कैसा लगा, आपको खुद ही उन अपने प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे जी। इस तरीके से पूजन सेवा भाव लाने से लाला लाली की असीम कृपा प्राप्त होती है, असीम प्रसन्न होते हैं वो। और अब जो आप ये समझिए, आपके मन के जो प्रश्न होते हैं उसके उत्तर आपको स्वयं ही मिलने लगते हैं जी। तो इस भाव से पूजन अर्चन करिए लाला लाली का। आज का जो मेरा व्लॉग था बस केवल इसी विषय पे था कि घर पे कोई भी नई वस्तु लाइए, कुछ भी लेकर के आइए, सबसे पहले लाला लाली के लिए लेकर आइए। और जब भी आप मार्केट जाइए, जब भी कभी भी अपने घर खाली हाथ मत लौटिए। देखिए आपके घर में, उनके घर में, लड्डू बाबू लाडो के घर में वो आपका इंतज़ार कर रहे होते हैं। कुछ भी ज़रूर लेके जाइए, चाहे आप एक छोटी सी चॉकलेट ही क्यों ना लेकर जाइए, कुछ मीठे में लेके जाइए, एक छोटा सा खिलौना ही लेकर के जाइए, लेकिन जब भी बाहर जाइए तो लाला लाली के लिए अवश्य कुछ ना कुछ लेकर के जाइए। कभी कोई खिलौना ले लीजिए, कभी कुछ छोटी चीज़ ले लीजिए। आ, वो खुद ही पसंद करके रख देते हैं, बस आपको लेकर के आना होता है जी। ये सब उनके भाव, उनकी असीम कृपा, जब आप सेवा, आप इस भाव से सेवा करोगे तो ये सब कुछ आपको स्वयं ही पता लगने लगेगा जी। तो जब भी जाइए आप कुछ ना कुछ लेके जाइए और खाली हाथ कभी ना आए। और कभी भी लाला के पास, जैसे आप एक घंटे दो घंटे के लिए भी जा रहे हैं तो आप ललिता मामा, विशाखा माँ, श्री हरिदास जी से कह के जाएंगे, उनको बुला के जाएंगे कि लाला लाली के पास आ जाएं, हम इतनी देर में आते हैं। लेकिन आप मानसिक रूप से उनको अपने साथ ही चलने के लिए कहिए कि मानसिक रूप से मेरे साथ ही रहिएगा लाला लाली, और जल्दी से हम घर आ जाएंगे, इस भाव से पूजन अर्चन करिए। तो ये था मेरा आज का कुछ भाव। आशा करती हूँ आपको मेरे भाव से अपने भी कुछ प्रश्नों के उत्तर ज़रूर मिले होंगे। तो चलिए मिलते हैं अपने दूसरे ब्लॉग में बहुत जल्दी। आज के लिए बस इतना ही। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं। हरि बोलो, हरी हरि बोलो, हरी हरि बोलो जी, राधे राधे जी, हरि बोल।